Hello students, how are you all? I am Sarita Patil and welcome back to my YouTube channel ecoso. Students, आज की इस वीडियो में हम लोग स्टडी करने वाले हैं excess capacity under monopolistic competition. हमेशा monopolistic competition में excess capacity होती है, मतलब क्या कि फर्म की कैपेसिटी तो होती है कि वो ज़्यादा आउटपुट प्रोड्यूस कर सके, बट हमेशा वो उससे कम आउटपुट प्रोड्यूस करती है और हायर प्राइस में सेल करती है, जिससे उसे मैक्सिमम प्रॉफिट हो। अभी यही सिचुएशन हम लोग एक डायग्राम के साथ इन डिटेल स्टडी करने वाले हैं, तो ये टॉपिक अच्छे से समझने के लिए वीडियो एंड तक ज़रूर देखिए। स्टूडेंट्स, एक्सेस प्रॉफिट का टॉपिक समझने के लिए हमें एक बात समझना बहुत ज़रूरी है कि इस टॉपिक में हम लोग perfect competition and monopolistic competition दोनों का एक दूसरे से कंपैरिजन करते हैं और कंपैरिजन के बाद ही हमें पता चलता है कि there is a excess capacity under the monopolistic competition. तो यहाँ पे पहले हम लोग देखते हैं क्या होता है monopolistic competition में। In monopolistic competition firms do not produce the optimum level of output. Firm क्या करती है, optimum level of output produce नहीं करती है, वो ऑप्टिमम से कम आउटपुट प्रोड्यूस करती है। ऑप्टिमम आउटपुट मतलब क्या कि जिस आउटपुट पे फर्म का कॉस्ट सबसे लोवेस्ट है वही आउटपुट क्या होता है, ऑप्टिमम आउटपुट। बट ये फर्म क्या कर रही है, उससे कम आउटपुट प्रोड्यूस कर रही है। Each firm produce less than optimum output though the price is higher than the perfectly competitive firm. अब देखो भाई क्या हो रहा है कि फर्म्स क्या कर रही है, ऑप्टिमम से कम आउटपुट प्रोड्यूस कर रही है, मतलब आउटपुट तो कम प्रोड्यूस कर रही है but at the same time उनकी जो प्राइस है ना प्रोडक्ट की वो परफेक्ट कंपटीशन से ज़्यादा है, मतलब आउटपुट भी कम प्रोड्यूस करेगी और प्राइस भी ज़्यादा चार्ज करेगी। Third point, the lowest point of the AC curve denotes the optimum level of output. अब हमें ये समझना ज़रूरी है कि ऑप्टिमम लेवल ऑफ आउटपुट क्या होता है। तो अगर हम लोग डायग्राम में जब देखते हैं तो डायग्राम में AC curve that is average cost curve, उसका जो लोवेस्ट पॉइंट है, उसका जो मिनिमम पॉइंट है, वो हमेशा फर्म का optimum level of output show करता है। जैसे कि इस डायग्राम में देखो हम लोग ने वाई एक्सिस पे कॉस्ट शो किया है और X axis we have shown output. और जो एसी कर्व है यू शेप है, स्टार्टिंग में एसी डिक्लाइन हुआ, मिनिमम पॉइंट तक पहुंचा, उसके बाद एसी इंक्रीज हुआ। देखो ए पॉइंट पे एवरेज कॉस्ट मिनिमम है, मतलब ओक्यू आउटपुट प्रोड्यूस करने के लिए जो कॉस्ट लगता है वो सबसे कम ए पॉइंट पे है, और इसीलिए इस आउटपुट को, ओक्यू आउटपुट को ऑप्टिमम लेवल ऑफ आउटपुट कहते हैं, क्योंकि इससे ज़्यादा अगर आउटपुट प्रोड्यूस करते हैं तो देखो for example Q one output produce किया तो क्यू वन आउटपुट में कॉस्ट कंपैरेटिवली ज़्यादा है, देखो डिस्टेंस इंक्रीज हो गया तो यहाँ पे कॉस्ट कम है, क्यू वन पे कॉस्ट ज़्यादा है। At the same time Q से कम भी आउटपुट प्रोड्यूस किया, जैसे कि Q two. तो यहाँ पे भी देखो कॉस्ट इंक्रीज हो जाता है ए टू पॉइंट में। ए पॉइंट में कॉस्ट कम है, ए टू पॉइंट में कॉस्ट फिर से इंक्रीज हुआ है। इसका मतलब सिंपल है कि अगर आप मिनिमम पॉइंट पे आउटपुट प्रोड्यूस करते तो ही उसे हम लोग क्या कहते हैं, ऑप्टिमम लेवल ऑफ आउटपुट। और इसीलिए इस डायग्राम में आपको क्या याद रखना है, जिस पॉइंट पे एसी मिनिमम है वहीं पे optimum level of output firm produce करती है। अब नेक्स्ट पार्ट में इसके हम लोग देखेंगे कि Excess Capacity डायग्राम में कहाँ पे और कैसे शो करते हैं, और उसके लिए हमें परफेक्ट कंपटीशन का इक्विलिब्रियम एंड Monopolistic Competition का इक्विलिब्रियम साइमल्टेनियसली एक ही डायग्राम में देखना है। तो ऑब्वियसली आपको डायग्राम बहुत ही केयरफुली समझनी पड़ेगी। स्टूडेंट्स, अब हमें देखना है Excess Capacity क्या होती है Monopolistic Competition में। और जैसे मैंने आपको पहले ही बोला कि इसके लिए हमें monopolistic competition and perfect competition दोनों का कंपैरिजन करना है, उनकी इक्विलिब्रियम पोजीशन का कंपैरिजन करना है डायग्राम में। तो इस डायग्राम में सबसे पहले हम लोग देखते हैं equilibrium condition of a perfect competitive firm, जिसमें हम लोग नॉर्मल प्रॉफिट का सिचुएशन देखेंगे। इसीलिए आपके जो इक्विलिब्रियम कंडीशन है वो पहले देख लेते क्या है। पहली equilibrium condition M C is equals to M R, second equilibrium condition is M C is increasing at the point of equilibrium. तो ये दो कंडीशंस लेके हम लोग इक्विलिब्रियम कंडीशन देखते हैं परफेक्ट कंपटीशन में। परफेक्ट कंपटीशन में फर्म का जो डिमांड कर्व है वो होता है horizontal parallel to X axis. तो पहले डिमांड कर्व ड्रॉ कर लेते हैं। डिमांड कर्व जो फर्म का A R and M R curve भी है। So this one is a firm's demand curve which is also A R and M R curve under perfect competition. Equilibrium condition के सिचुएशन में हमें M C is equals to M R भी चाहिए और एम सी इंक्रीजिंग चाहिए। तो एम सी हम लोग यहाँ से ड्रॉ करना स्टार्ट करते हैं जो कि इंक्रीजिंग है मार्जिनल कॉस्ट कर्व। इस पर्टिकुलर पॉइंट पे एम सी कर्व ने एम आर कर्व को इंटरसेक्ट किया है, तो ये ई पॉइंट इक्विलिब्रियम पॉइंट, और इस इक्विलिब्रियम पॉइंट में लेवल ऑफ आउटपुट है ओ क्यू, प्राइस है ओ पी। अब हमें क्या देखना है कि यहाँ पे फर्म को नॉर्मल प्रॉफिट हो रहा है और नॉर्मल प्रॉफिट की सिचुएशन में फर्म का जो एसी कर्व है उसका मिनिमम पॉइंट ई पॉइंट में ही आता है। तो यहाँ से हम लोग ड्रॉ करेंगे एसी कर्व। मैंने ये नॉर्मल प्रॉफिट क्या होता है उससे रिलेटेड, अ, एक वीडियो ऑलरेडी बनाया हुआ है, short term equilibrium of a firm under perfect competition. अगर आपने वो वीडियो अब तक नहीं देखा है तो वीडियो भी आप देख लीजिए, उसकी लिंक मैं आपको ऊपर आई बटन में और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे के रखती हूँ। ठीक है, तो यहाँ पे फर्म ने ई पॉइंट में इक्विलिब्रियम अचीव किया है और एसी का मिनिमम पॉइंट भी ई पॉइंट में ही है। इसका मतलब क्या है, जो हम लोग ने अभी रिसेंटली जो डायग्राम देखा उसमें यही देखा था कि एसी का जो मिनिमम पॉइंट होता है वो optimum level of output show करता है। यहाँ पे एसी का मिनिमम पॉइंट है ई पॉइंट में और ई पॉइंट में आउटपुट है ओ क्यू, यानी कि O Q level of output क्या है, ऑप्टिमम लेवल ऑफ आउटपुट है। और ये optimum level of output produce होता है परफेक्ट कंपटीशन में। तो यहाँ पे परफेक्ट कंपटीशन में लिखते हैं आउटपुट ओ क्यू जो कि ऑप्टिमम है। प्राइस, प्राइस देखो ई पॉइंट में प्राइस क्या है, ओपी प्राइस है, तो यहाँ पे प्राइस भी लिख देते हैं ओपी। एंड यहाँ पे फर्म अर्न करती है सिर्फ एंड सिर्फ नॉर्मल प्रॉफिट। यहाँ पे नॉर्मल प्रॉफिट होने के लिए और एक रीज़न है, देखो ई पॉइंट में ही एवरेज कॉस्ट भी हमें पता चलता है। ई पॉइंट से अगर हम लोग ये लाइन देखते हैं यहाँ पे, तो जो प्राइस है ओपी वही क्या है, फर्म का एवरेज कॉस्ट है। और जब price is equal to average cost होता है ना, तो फर्म को मिलता है नॉर्मल प्रॉफिट। यहाँ पे नॉर्मल प्रॉफिट कहाँ होता है, तो जो कि कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन में ऑलरेडी इंक्लूड होता है। ओके, क्या याद रखना है आपको, जब price is equal to average cost है फर्म को नॉर्मल प्रॉफिट मिलता है और नॉर्मल प्रॉफिट फर्म के कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन में ऑलरेडी इंक्लूड होता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं monopolistic competition में क्या सिचुएशन है। Monopolistic competition में सिचुएशन देखने के लिए हमें monopolistic competition का A R and M R का ड्रॉ करना पड़ेगा। बट उससे पहले मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि आप जो अगर ये डायग्राम ड्रॉ करते हो तो पहले ये वाला पार्ट कंप्लीटली ड्रॉ कर लो, कंप्लीट कर लो, उसके बाद में ये वाला पार्ट लिख लो आप, और बाद में monopolistic competition के लिए A R and M R का ड्रॉ करो। अदरवाइज बहुत ही कंफ्यूजन हो जाएगा क्योंकि डायग्राम में सब खिचड़ी हो जाती है। सो बेटर आप वन बाय वन ये ड्रॉ करो। अब ड्रॉ करते A R curve under monopolistic competition. ये ए आर यानी कि एवरेज रेवेन्यू कर्व जो कि है demand curve also for monopolistic competition. इसका जो करस्पॉन्डिंग एम आर कर्व है वो ए आर के नीचे ही आएगा, तो ए आर के नीचे ड्रॉ करते हैं M R curve. Equilibrium condition यहाँ पे भी सेम है, एम से एम आर को कट करके जा रहा है, वो पॉइंट है इक्विलिब्रियम पॉइंट। यहाँ पे देखो ये है एम आर और ये है एम सी, दोनों ने एक दूसरे को ई वन पॉइंट में इंटरसेक्ट किया है, तो ई वन पॉइंट है monopolistic competition का इक्विलिब्रियम पॉइंट। ई वन पॉइंट में लेवल ऑफ आउटपुट क्या है देखते हैं, लेवल ऑफ आउटपुट है O Q one. Okay, and price find out करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, ये लाइन ऐसे ही ऊपर एक्सटेंड करेंगे ए आर कर्व तक, और यहाँ पे हमें ए आर कर्व पे पॉइंट मिलता है R. From point R will draw straight line to Y axis. यहाँ पे हमें प्राइस मिलती है पी वन। देखो monopolistic competition में प्राइस क्या है, ओ पी वन। यहाँ पे लिख लेते हैं monopolistic competition का price O P one and level of output है monopolistic competition का ओ क्यू वन। ये O P one and O Q one हमें ई पॉइंट से मिला है। देखो ई वन पॉइंट से हमें क्या मिला है, O Q one level of output monopolistic competition का ई वन पॉइंट से ऊपर आर पॉइंट मिलता है और आर पॉइंट से प्राइस मिली है O P one for monopolistic competition. अब यहाँ पे monopolistic competition में फर्म को हमेशा।
सुपर नॉर्मल प्रॉफिट मिलता है। सिर्फ यहाँ इस सिचुएशन में हम लोग देख रहे हैं कि फर्म को क्या मिलता है, सुपर नॉर्मल प्रॉफिट, और वो फाइंड आउट करने के लिए हमें एवरेज कॉस्ट देखना पड़ेगा। इस डायग्राम में एसी कर्व ने ये जो लाइन है आर क्यू वन, इस आर क्यू वन लाइन को एस पॉइंट में इंटरसेक्ट किया है, तो एस पॉइंट में हमें एसी यानी कि एवरेज कॉस्ट मिल जाती है ओ ए। अब monopolistic competition की सिचुएशन देखो, प्राइस क्या है O P one, average cost है ओ ए, मतलब प्राइस एवरेज कॉस्ट से क्या है, ज़्यादा है। फिर से देखो एक बार, प्राइस है ओ पी वन, कॉस्ट है ओ ए, कॉस्ट कम है प्राइस ज़्यादा है, तो फर्म को क्या मिल रहा है, super normal profit under monopolistic competition. I hope आपको यहाँ तक अच्छे से समझा होगा। अब नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ जो हमें देखनी है वो हमें इन दोनों का कंपैरिजन करना है और कंपैरिजन करके हमें देखना है कि Excess capacity कहाँ पे है। तो कंपैरिजन में पहले प्राइस कंपेयर करते हैं। परफेक्ट कंपटीशन में प्राइस है ओपी, monopolistic competition में प्राइस है ओपी वन। देखो परफेक्ट कंपटीशन का प्राइस कम है ओपी, मोनोपोलिस्टिक का प्राइस क्या है, ज़्यादा है। तो will mention here कि यहाँ पे प्राइस क्या है, ज़्यादा है, हायर है in monopolistic competition. Then level of output, perfect competition का लेवल ऑफ आउटपुट है ओ क्यू, मोनोपोलिस्टिक का लेवल ऑफ आउटपुट है ओ क्यू वन। देखो परफेक्ट कंपटीशन का आउटपुट ओ क्यू जो कि ज़्यादा है, मोनोपोलिस्टिक का आउटपुट क्या है ओ क्यू वन, वो कम है। मतलब परफेक्ट कंपटीशन में आउटपुट भी ज़्यादा प्रोड्यूस हो रहा है और प्राइस भी कम है। मोनोपोलिस्टिक में आउटपुट कम प्रोड्यूस हो रहा है लेकिन प्राइस ज़्यादा है, इसीलिए यहाँ पे मोनोपोलिस्टिक में क्या है, Excess capacity है। क्योंकि देखो monopolistic competition में आउटपुट सिर्फ क्यू वन तक प्रोड्यूस हो रहा है और इतना जो आउटपुट है वो मोनोपोलिस्टिक में फर्म प्रोड्यूस नहीं कर रही है। मोनोपोलिस्टिक में क्यू वन क्यू इतना आउटपुट फर्म प्रोड्यूस नहीं कर रही, इतना आउटपुट वो कम प्रोड्यूस कर रही है जो प्रोड्यूस करने की उसकी Capacity है, इसीलिए इसे कहा गया है excess capacity of a firm. फिर से देखो मोनोपोलिस्टिक में क्यू वन क्यू क्या है, Excess capacity है, मतलब monopolistic competition में फर्म पूरा का पूरा ओ क्यू आउटपुट प्रोड्यूस कर सकती है, उसकी Capacity है, बट वो Capacity पूरा यूटिलाइज नहीं कर रही है, उससे कम, यानी कि सिर्फ क्यू वन आउटपुट प्रोड्यूस करती है। और ये, ये जो गैप है दोनों के बीच का, ऑप्टिमम आउटपुट क्यू एंड ये वाला क्यू वन, ये क्यू वन क्यू का जो गैप है, यानी कि जो गैप है दोनों के बीच का क्यू वन क्यू, ये है monopolistic competition में फर्म की Excess capacity. I hope आपको ये टॉपिक यहाँ तक अच्छे से समझा होगा। आपको ये डायग्राम ड्रॉ करते समय थोड़ा केयरफुली ड्रॉ करना है। सबसे पहले परफेक्ट कंपटीशन के लिए ड्रॉ करो, फिर बाद में मोनोपोली के A R and M R कर उसमें ऐड करो, तो डायग्राम ड्रॉ करने में थोड़ा ईजी हो जाएगा।
आई होप आपको ये टॉपिक अच्छे से समझा होगा। अगर आपको इस टॉपिक से रिलेटेड कोई भी डाउट है then please write us into the comment section. अगर आपको हमारे वीडियोस अच्छे लगते हैं और आपने ecoso को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है then please subscribe to ecoso and press the bell icon, तो आपको हमारे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन जल्दी मिलते रहेंगे। Also follow us on the Instagram, Twitter and Facebook. Thank you and take care. Students, access and welcome back to my YouTube channel ecoso. Perfect.